तो नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और Kurukshetra University के स्टूडेंट के लिए कुछ नई जानकारियाँ, नई अपडेट लेकर आया हूं, तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। आपके exam mode को लेकर जितने भी, चाहे आप यूजी के स्टूडेंट हो या फिर पीजी के स्टूडेंट हो, चाहे आपके फरवरी में एग्जाम है, मार्च में एग्जाम है या अप्रैल में एग्जाम है, फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर, पाँचवा सेमेस्टर, सातवां सेमेस्टर, ठीक है, आप सभी को पता है कि जो बीटेक के एग्ज़ाम है उनकी गाइडलाइन आ चुकी है और उस पर मैंने डिटेल वीडियो बना रखी है। उनके एग्ज़ाम ब्लेंडिंग मोड से होने वाले हैं, लेकिन जो यूजी के एग्ज़ाम है तेईस फरवरी से, वो अभी तक जो है डिसाइड नहीं हुआ है कि आपके एग्ज़ाम दोनों मोड से होंगे, ऐसा जो है अभी स्टूडेंट यूनियन ने बोला है, ठीक है। और हमारी भी अपनी जो चांस बन रहे हैं कि वो यही है कि आपके भी दोनों मोड से करवाए जाएँगे, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि बीटेक के आपके ऑनलाइन चल रहे हैं और दोनों मोड से चल रहे हैं और आपके जो एग्ज़ाम है वो ऑफलाइन करवाए जाएँ। लेकिन अभी तक university ने आपके लिए कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं डाला है। इसको लेकर मैं आपको पूरी अपडेट बताऊंगा। जितने स्टूडेंट चैनल पे नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारे इंस्टाग्राम पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए। यहाँ से ये अपडेट जो है वो स्टार्ट होती है। इसमें बताया गया है कि जो कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय है वो परीक्षा को लेकर अभी जो है खुद असमंजस में है कि छात्रों के जो एग्ज़ाम का मोड है वो क्या रखा जाए, ठीक है। और इसके लिए जो विश्वविद्यालय है वो छात्रों से भी जो है अपनी राय मांग रहा है, छात्रों से राय मांगनी पड़ रही है कि आपके जो एग्ज़ाम का मोड है वो किस प्रकार से जो है रखा जाए, ठीक है। छात्रों से राय किस प्रकार मांगी जा रही है वो भी मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को जल्दी से शेयर कर दीजिए। यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि विद्यार्थियों में कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की परीक्षा को लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई है और ये आज की अपडेट है। और इसके बाद यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय ने परीक्षा के माध्यम को लेकर जो है राय मांगी जा रही है कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय द्वारा। और कोरोना की तीसरी लहर के बाद एक फरवरी से आपके शिक्षण संस्थान भी खुल चुके हैं, यूनिवर्सिटी कॉलेज खुल चुके हैं। ये जो है अपडेट Anurag shukla की है, ठीक है। और ये अपडेट है denik jagran की। मैं आपको यहाँ पे पूरी अपडेट दिखाऊंगा। कोरोना के बाद आपके जो शिक्षण संस्थान है वो खुल चुके हैं, आप सभी को पता है। लेकिन जो आपके कॉलेज और स्कूल में, सॉरी कॉलेज और विश्वविद्यालय में आपके जो छात्र हैं वो भी आने स्टार्ट हो चुके हैं। कक्षाएं ऑफलाइन आएगा, यहाँ पे मिस प्रिंट है, ठीक है, ऑफलाइन आपकी स्टार्ट हो चुकी है। और हालांकि शुरुआत के कुछ दिनों में जो छात्र हैं वो कम आ रहे हैं, संख्या कम है छात्रों की। बता दें कि मार्च के अंत में, ठीक है, और अप्रैल की शुरुआत में कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय द्वारा आपके जो कॉलेजों की परीक्षाएं हैं वो ली जानी है, चाहे आपके पीजी के एग्ज़ाम हो, ठीक है। इन्होंने बेसिकली बोला है कि फरवरी और मार्च और अप्रैल में आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं, लेकिन इसका जो मोड है वो अभी तक मैं आपको दिखाऊंगा डिसाइड नहीं किया गया है। असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि दोनों मोड से एग्ज़ाम करवाए जाएं, ठीक है, इसको लेकर असमंजस बना हुआ है। इस बार विश्वविद्यालय जो है वो विद्यार्थियों में असमंजस की स्थिति ना हो, इसको लेकर क्या बोल रहा है कि इसको लेकर जो कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय है वो राय मांग रहा है स्टूडेंट से, और आपके कॉलेजों में भी पत्र भेजा जा चुका है, ठीक है, प्रशासन के द्वारा, विश्वविद्यालय प्रशासन के द्वारा आपके कॉलेजों में पत्र भेजा जा चुका है कि अपने जो छात्र हैं, कॉलेजों के जो छात्र हैं, उनसे गूगल फॉर्म के जरिए या फिर आपसे पर्सनली आपकी जो राय है वो ली जाए कि आपके यहाँ पे देखिए गूगल फॉर्म के जरिए या आपके पर्सनली आपकी जो राय है वो ली जाए, ऐसा इस अपडेट में बोला गया है। तो आपके कॉलेजों में शायद आपसे पूछा जा सकता है, आजकल में कभी भी पूछा जा सकता है कि आपके जो एग्ज़ाम का मोड है वो किस प्रकार से रह रखा जाए, आपको गूगल फॉर्म के जरिए भी पूछा जा सकता है। तो अब आपके ऊपर अपडेट आ चुकी है, आपके ऊपर है अब कि आप किस मोड से एग्ज़ाम चाहते हैं। ये जो अपडेट है denik jagran की है, ऐसा इसमें लिखा गया है, आज की अपडेट है, ठीक है। और उसके बाद जो है निर्णय लिया जाएगा, जैसा भी छात्र राय देंगे तो अपनी राय आप दे सकते हैं, खुद ही आप सभी को पता है। अगर आपसे पूछा जाता है किसी भी माध्यम से तो आपकी राय ली जाएगी और उसके बाद निर्णय लिया जाएगा कि आपके जो एग्ज़ाम है वो किस माध्यम से करवाए जाएंगे। और यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि राय लेने के बाद ही जो विश्वविद्यालय प्रशासन है वो निर्णय लेगा। तो छात्रों की बेसिकली राय यही रहेगी कि दोनों मोड से एग्ज़ाम हो, तो आपकी राय ली जा रही है तो आपके ही हक में जो फैसला है वो आने वाला है। ये पॉजिटिव आपके लिए न्यूज़ है, तो वीडियो को शेयर कर देना। इसमें यही बातें लिखी थी, आज की अपडेट है ये, आप खुद भी देख सकते हैं। और यहाँ पे यही पिछले दो सालों के बारे में बोला गया कि आपके जो एग्ज़ाम है वो दोनों मोड से करवाए जा रहे हैं, लेकिन अब की बार असमंजस ना हो इसलिए विद्यार्थियों से राय मांगी जा रही है। तो अपनी राय आप खुद दे सकते हैं किस मोड से आपको एग्ज़ाम करवाना है। तो ये आज की अपडेट थी। अगर आपको चैनल का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर जरूर करना और इसके साथ हमारे इंस्टाग्राम पेज पे जरूर जुड़ जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद।